हेलो दोस्तों, मेरा नाम Supreet, चैनल का नाम Supreet. आज मैं आपको मैथ क्लास टेंथ की 1.4 की वीडियो डालने वाला हूँ। मैं 1.3 तक वीडियो डाल चुका हूँ, नहीं देखी हो तो ज़रूर देख लें। आज मैं 1.4 और ये पहले चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज और सबसे सरल और सबसे छोटी एक्सरसाइज है। इसे ध्यान से समझते हैं और ध्यान से करते हैं कि इसमें क्या है और क्या नहीं है। तो इस क्लास में हम पढ़ेंगे शांत और अशांत के बारे में। आपको शांत अशांत, शांत माने चुप, अशांत माने शोर, नहीं वो वाला शांत अशांत नहीं है, ये संख्याओं में शांत और अशांत है। तो अब देखते हैं शांत संख्याएं कौन सी होती हैं और अशांत संख्याएं कौन सी होती हैं। हमें पता है कि भिन्न पढ़े होंगी, भिन्न भिन्न होती हैं पी अपॉन क्यू होती हैं, भिन्न पी अपॉन क्यू। ऊपर वाले को बोलते हैं अंश और नीचे वाले को बोलते हैं हर। इंग्लिश में ऊपर वाले को न्यूमिरेटर, नीचे में डिनोमिनेटर। तो कौन सी संख्याएं शांत होती हैं और कौन सी संख्याएं अशांत होती हैं ये समझते हैं। वे संख्याएं जिनके हर या डिनोमिनेटर में टू गुणा एम के गुणनखंड हों, सिर्फ टू और पाँच, टू गुणा पाँच के गुणनखंड हों, वो संख्या शांत होती है। किसी संख्या के नीचे उसका एलसीएम लेने पर अगर गुणनखंड उसके हर के दो गुणा पाँच के रूप में आ रहे हैं तो वो संख्या शांत होगी। अगर सिर्फ दो के रूप में आ रहा है तो भी संख्या शांत होगी। अगर सिर्फ पाँच के रूप के आ रहा है तो भी संख्या शांत होगी। क्या होता है, कौन संख्या शांत होने की कंडीशन क्या है, उस पहले एल नीचे वाले डिनोमिनेटर का एलसीएम लेते हैं। अगर उसके नीचे एलसीएम उसका लेने पर उसके गुणनखंड दो गुणा पाँच के रूप के आते हैं तो वो संख्या शांत होती है। या दो के रूप के, सिर्फ दो के रूप के आते हैं तो भी शांत होती है, या सिर्फ पाँच के रूप के आते हैं तो भी शांत होती है। ये सारी कंडीशन शांत की हैं। क्या कहा, ये सारी कंडीशन शांत की हैं। अब देखते हैं अशांत की क्या होती है। अशांत जैसे दो गुणा पाँच आया, इसके अलावा सात भी आ गया, सिर्फ दो गुणा पाँच के रूप का होना चाहिए तो वो शांत होगी। अगर उसके अलावा कोई भी नंबर आ गया तो वो अशांत होगी। और सिर्फ नीचे दो आया, उसके अलावा सात आ गया, नीचे सिर्फ दो के रूप का आना चाहिए तो वो संख्या शांत होगी। अगर सात और कोई संख्या भी आ गई दो और पाँच के अलावा तो वो संख्या अशांत हो जाएगी। अगर पाँच आ गया नीचे और फिर गुणा में सात आ गया तो भी ये संख्या अशांत होगी। मैं आशा करता हूँ कि शांत और अशांत में आप अंतर समझ गए होंगे। तो ये सब शांत की कंडीशन है, ऊपर कुछ भी हो सकता है, ऊपर कुछ भी हो सकता है, और ये अशांत की कंडीशन है।
मैं आशा करता हूँ ये आप समझ चुके होंगे, सबसे सरल एक्सरसाइज है पूरे चैप्टर की। तो आइए देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है 1.4 का पहला, बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया, यानी बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया। अगर हम नीचे वाले से ऊपर वाले को भाग देंगे तो पता नहीं क्वेश्चन बहुत लंबा हो जाएगा। यही होती है लंबी विभाजन प्रमेय, लंबी लंबी विभाजन प्रक्रिया। तो इन्होंने कहा बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया, यानी भाग करना नहीं है। क्या नहीं करना है? भाग नहीं करना है। तो हम ऐसे चेक करते हैं जो ही मैंने बताया, बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए बताएं कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं, और हमें यह भी दिया ये सारी क्या है, परिमेय संख्या है, के दशमलव प्रसार शांत हैं या अशांत हैं। तो हमें यह बताना है इनके दशमलव प्रसार शांत हैं या अशांत हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन का पहला पार्ट देखते हैं। पहला क्या है, तेरह बटे इकतीस सौ पच्चीस। क्या लिखा है, तेरह बटे इकतीस सौ पच्चीस। तो मैंने क्या बताया था, हर यानी डिनोमिनेटर का हम एलसीएम लेते हैं, तो इसका एलसीएम लेते हैं सबसे पहले। तो इकतीस सौ पच्चीस का एलसीएम कितना आएगा, इकतीस सौ पच्चीस का एलसीएम पाँच छत्तीस, एक इधर आया बारह, पाँच दूनी दस, दो इधर आया पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस। ठीक, अब फिर करते हैं, पाँच एकम पाँच, एक इधर आया बारह हो गए, पाँच दूनी दस, दो इधर आए पच्चीस हो गए, पाँच पंजे पच्चीस। अब फिर करते हैं, पाँच दूनी दस, दो इधर आए पच्चीस हो गए, पाँच पंजे पच्चीस। अब फिर करते हैं पचम पच्चीस, हो गया पाँच एकम पाँच। तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, पाँच की पावर फाइव, यही तो लिख सकते हैं। तो इसे क्या लिखेंगे, तेरह बराबर पाँच की पावर पाँच। तो मैंने क्या बताया था, अगर संख्या के बटे में दो पाँच या दो गुणे पाँच के रूप की कोई संख्या लिखी है तो वो संख्या शांत होती है। तो यहाँ देखिए पाँच के रूप की संख्या है, पाँच की पावर पाँच, तो ये संख्या कैसी हो गई, शांत हो गई। आगे और क्वेश्चन करते हैं तो और अच्छे से समझ में आएगा। अब दूसरा देखते हैं, सत्रह बटे आठ, सत्रह बटे आठ, तो अब किसका, नीचे वाले का ही तो एलसीएम लेंगे हमेशा, तो नीचे वाले का एलसीएम लेंगे आठ, दो चौक आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो, तो इसे क्या लिख सकते हैं, टू की पावर थ्री। तो क्या हो गया, सत्रह बटे टू की पावर थ्री। क्या बताया था मैंने, किसी संख्या के बट्टे में या तो दो या पाँच या दो गुणा पाँच के रूप की संख्या लिखी है तो वो संख्या शांत होती है। तो यहाँ दो के रूप की संख्या लिखी है तो ये संख्या कैसी हो गई, शांत हो गई। आ गई शांत समझ में। अगला देखते हैं क्या है, चौसठ बटे चार सौ पचपन, थर्ड।
चौंसठ बट्टे चार सौ पचपन। चार सौ पचपन का लेते हैं एलसीएम। पाँच नीम पैंतालीस, पाँच एकम पाँच, तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, नहीं गलत कट गया, सात एकम सात, सात तिया इक्कीस, तेरह एकम तेरह। तो इसे क्या लिखेंगे? चौंसठ बटे पाँच गुणा तीन गुणा तेरह। ये देखिए पाँच के रूप का तो आया, लेकिन उसके अलावा तीन भी है और तेरह भी है, तो ये संख्या कैसी होगी? अशांत। तो ये संख्या कैसी हो गई? अशांत। अब फोर्थ देखते हैं क्या है। फोर्थ पंद्रह बटे सोलह सौ, पंद्रह बटे सोलह सौ, क्या करते हैं? सोलह सौ का एलसीएम लेते हैं। दो अट्ठे सोलह, दो जीरो के जीरो, दो चौका आठ, जीरो जीरो, दो दूनी चार, जीरो जीरो, दो एकम दो, जीरो जीरो, दो पंजे दस, जीरो जीरो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पाँचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच। तो इसे क्या लिखेंगे? दो एक दो तीन चार पाँच छः, दो की पावर छः गुणा पाँच की पावर दो। तो ये दो गुणा पाँच के रूप का आया, तो ये कैसी है? एक शांत संख्या है। अब करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्या है? उनताल उनतीस बटे तीन सौ तैतालीस, उनतीस बटे तीन सौ तैतालीस, तो तीन सौ तैतालीस का एलसीएम सात चौक अट्ठाईस, सात नीम तिरसठ, सात सत्ते उनचास, सात एकम सात, उनतीस बटे सात की पावर थ्री। तो ये कैसी हो गई? एक अशांत संख्या हो गई। क्यों हो गई? वीडियो के शुरू में जाके देखें, मैंने पूरा सही से बताया है। वहाँ से अगर नहीं देखी तो ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ में नहीं आएंगे, फिर मत कहना कि क्वेश्चन समझ में नहीं आया। अब करते हैं सिक्स्थ। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है? तेईस बटे तेईस बटे टू की पावर थ्री गुणा फाइव की पावर टू। इनने क्वेश्चन खुद ही बना के दे दिया, तो आप सब लोग देख के बता देंगे ये एक शांत संख्या है। अगला देखते हैं सेवेंथ, एक सौ उनतीस बटे दो की पावर दो, पाँच की पावर सात, सात की पावर पाँच। यहाँ पे दो और पाँच तो है, लेकिन साथ में सात भी आ गया है, तो ये कैसी है? अशांत संख्या है। अगला क्वेश्चन देखते हैं एट्थ, छः बटे पंद्रह, पंद्रह का एलसीएम तीन पंजे पंद्रह, पाँच एकम पाँच, तो छः बटे तीन गुणा पाँच। यहाँ पे पाँच के साथ तीन भी आ गया है, इसीलिए ये एक अशांत संख्या है। आगे दो क्वेश्चन और हैं, पहले मिटा लेते हैं फिर मैं आपको कराता हूँ। अगला है पैंतीस बटे पचास, नाइन्थ क्वेश्चन। पैंतीस बटे पचास क्या करते हैं, सबसे पहले एलसीएम लेते हैं पचास का, दो पच्चीस पचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, तो क्या लिखेंगे पैंतीस बटे दो गुणा पाँच की घात दो। सबको पता चल गया होगा, इतनी देर से वीडियो देख रहे हो। शांत। अब आता है टेंथ, सतहत्तर बटे दो सौ दस, सतहत्तर बटे दो सौ दस, दो सौ दस का एलसीएम तीन सत्ते इक्कीस जीरो, दो तिया छः पंजे, पाँच सत्ते पैंतीस, सात एकम सात, सतहत्तर बटे तीन गुणा दो गुणा पाँच गुणा सात। सबको दिख रहा होगा कि यह एक अशांत संख्या है। तो क्वेश्चन यहाँ पे खत्म। पहल और दूसरा और आखिरी क्वेश्चन शुरू होता है, कौन सा है दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ऊपर दिए गए प्रश्न में जो भी प्रश्न हमने करा था वही ऊपर दिया गया है। ऊपर दिए गए प्रश्न में उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसारों को लिखिए जो शांत हैं। हमने ये तो बता दिया ऊपर की शांत हैं और कौन अशांत हैं, लेकिन हमें ये भी बताना पड़ेगा कि कैसे उन्हें पॉइंट में लिखा जाएगा, वही असली कला है। अब देखते हैं कैसे लिखते हैं। तो पहला शांत था इसीलिए पहला करते हैं। क्या था, तेरह बटे इकतीस सौ पच्चीस। इकतीस सौ पच्चीस का एलसीएम क्या आया था, पाँच की पावर पाँच। अगर सही से याद हो तो पाँच की पावर पाँच इकतीस सौ पच्चीस होता है। पाँच की पावर दो पच्चीस, पाँच की पावर तीन एक सौ पच्चीस, पाँच की पावर चार छः सौ पच्चीस, पाँच की पावर पाँच इकतीस सौ पच्चीस। अब देखिए इसे पॉइंट में कैसे लिखते हैं। अगर इससे इसे भाग करने जाओगे तो कल हो जाएगी, तब भी अगर कोई चांस नहीं है कि तुमने सही करा होगा या नहीं करा होगा। तो हम देखो कैसे करते हैं, नीचे वाले यानी हर यानी डिनोमिनेटर को दस बनाते हैं। क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को दस बनाते हैं। हम पे पाँच तो है, अब दस बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, कई लोग कहेंगे पाँच को जोड़ दो, तो पाँच को जोड़ने से काम नहीं चलेगा, दो से गुणा करनी पड़ेगी। पाँच गुणा दो दस होते हैं, तो पाँच दो से गुणा करनी पड़ेगी, और दो से गुणा करनी पड़ेगी तो ऐसे थोड़ी दो से गुणा करनी पड़ेगी। यहाँ पर कि पाँच की पावर पाँच है तो हमें दो की पावर पाँच से गुणा करनी पड़ेगी। कितनी पावर, दो की पावर पाँच से। जब नीचे करेंगे तो हमें ऊपर भी करनी पड़ेगी, तो इसलिए दोनों को दो की पावर पाँच से गुणा करते हैं सबसे पहले। तो तेरह दो की पावर पाँच जहाँ तक मुझे याद हो बत्तीस होता है, ठीक। और पाँच गुणा दो पढ़ा होगा कि ए की पावर एक्स गुणा बी की पावर एक्स लिखा हो तो हम उसे ए बी की पावर एक्स लिख सकते हैं। तो इसे लिख सकते हैं पाँच गुणा दो की पावर पाँच, ठीक। अब इसकी गुणा कर लेते हैं, तेरह दूनी छब्बीस हासिल दो, तेरह तीन उनतालीस, दो इकतालीस बटे दस की पावर पाँच। अब ये यहाँ तक समझो हम बिल्कुल क्वेश्चन के आंसर तक पहुँच चुके हैं, बस यहाँ पे दिमाग लगाने की जरूरत है। दस की पावर जितनी होगी, ध्यान से सुनना, दस की पावर जितनी होगी उसे हटाने पर ऊपर उतने ही नंबर से पहले पॉइंट लग जाएगा। अब यहाँ पे तीन नंबर है, नीचे है पावर चार, तो हम इसके पहले जीरो भी तो लिख सकते हैं। लिख दिया, जीरो कितने भी लगा दो संख्या से पहले, बाद में नहीं, बाद में लगाने से घपला हो जाएगा, तो शुरू में लगाएंगे। लगा दी। अब नीचे है दस की पावर पाँच, जब दस की पावर पाँच हटेगी तो ऊपर पाँच नंबर पहले पॉइंट लग जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, तो इसे लिखेंगे जीरो पॉइंट जीरो जीरो चार सौ सोलह। ये हो गया दशमलव प्रसार। नहीं समझ में आया हो तो फिर बैक करके देखें, फिर नहीं समझ में आ रहा हो तो आगे क्वेश्चन देखते हैं और अच्छे से समझ में आएगा। दूसरा अभी शांत था, अब इसका दशमलव प्रसार निकालना है। दूसरा क्या था, सत्रह बटे आठ, आठ का एलसीएम हमारे जहाँ तक याद है मुझे ये आया था दो की पावर तीन, नीचे दो है। मैंने क्या सबसे पहले इसे दस बनाओ, दस बनाने के लिए क्या करेंगे, पाँच से गुणा करेंगे, लेकिन यहाँ दो की पावर तीन है इसीलिए पाँच की पावर तीन से गुणा करेंगे, ऊपर और नीचे दोनों तरफ पाँच की पावर तीन से गुणा। सत्रह, पाँच की पावर तीन का मान होता है एक सौ पच्चीस, पचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। इसे हम लिख सकते हैं दस की पावर तीन। इसकी गुणा कर लो, सत्रह पंजे पिचासी का पाँच हासिल आठ, सत्रह दूनी चौंतीस, आठ बयालीस के चार, सत्रह एकम सत्रह चार, इक्कीस बटे दस की पावर तीन।
पहले क्या होता है, दस की जितनी घात लगी होगी उतने नंबर से पहले पॉइंट लगेगा। तीन लगी है तो एक दो तीन यहाँ पे पॉइंट लगेगा, दो पॉइंट एक दो पाँच, ये इसका आंसर हो गया। अब समझ में आया? सरल है, बहुत सरल एक्सरसाइज है, पूरे चैप्टर में इससे सरल कोई क्वेश्चन नहीं है। अब देखते हैं तीसरा अशांत था तो इसका हम निकालेंगे नहीं। चौथा शांत है, क्या है चौथा? शांत है, कितना है? पंद्रह बटे सोलह सौ। इसका मुझे एलसीएम याद नहीं है, इसीलिए मैं एलसीएम निकालता हूँ। क्या आया था? सोलह सौ का एलसीएम। दो अट्ठे सोलह, जीरो जीरो, दो चौका जीरो जीरो, दो दूनी चार, जीरो जीरो, दो एकम दो, जीरो जीरो, दो पंजे दस, जीरो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः। तो ये क्या हो गया? पंद्रह बटे दो की घात छः गुणा पाँच की घात दो। ठीक, अब कई लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहाँ दो और पाँच दोनों हैं, हम ऐसे ही दस बना दे रहे हैं, फिर पावर का क्या होगा? मैं बता रहा हूँ क्या होगा। अब देखते हैं क्या बताया। सबसे पहले नीचे दस करते हैं। दस कैसे होगा? नीचे लिखा है दो की घात छः गुणा पाँच की घात दो। अब दो की घात छः या पाँच की घात दो गुणा उन दोनों की हो नहीं सकती, तो दोनों को पावर बराबर करेंगे। इसे तो कम पावर करना मुश्किल है, इसे हम बढ़ा सकते हैं। बढ़ाते कैसे हैं? गुणा करके। यहाँ पाँच की पावर दो है और ज़रूरत कितने की है? चार की, तो पाँच की पावर चार से नीचे गुणा, पाँच की पावर चार से ऊपर गुणा, बस खत्म, क्वेश्चन आंसर आ गया। पंद्रह गुणा पाँच की पावर चार का मान होगा छः सौ पच्चीस, दो पंजे दस, दस की पावर छः, ये हो जाएगा पंद्रह पंजे पिछहत्तर, हासिल लगा सात, पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस, पंद्रह छक नब्बे, तीन तिरानवे की दस की घात छः। क्या बताया? नीचे दस की घात जितनी होती है उतनी संख्या से पहले ऊपर पॉइंट लग जाता है, लेकिन ऊपर चार ही संख्या है, लेकिन हम ऊपर अपने तरफ से जीरो लगा लेंगे। जीरो लगा लिए। अब छः एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो जीरो नौ तीन सात पाँच, ये इसका आंसर हो गया। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। सबसे सरल क्वेश्चन है, अब भी समझ में नहीं आ रहा है तो आपकी मर्जी, कुछ करो। अब अगला आया पांचवा भी अशांत था, छठा शांत है। छठा देखते हैं। छठे में इनने बहुत मेहनत करके दिया है, सब एलसीएम उलसीएम निकाल के, बहुत बहुत धन्यवाद इनका। तेईस बटे दो की घात तीन गुणा पाँच की घात दो। यहाँ पे भी देखिए दो की घात तीन है या पाँच की घात दो, इस घात को बड़ा, बड़ा कम नहीं कर सकते, इस घात को बढ़ा तो सकते हैं। पाँच की घात एक की जरूरत है तो ऊपर नीचे दोनों तरफ पाँच से गुणा कर देनी है, बस खत्म क्वेश्चन। दो की घात तीन कितना आता है? ऊपर तेईस था, तेईस सॉरी तेईस था, दो की घात तीन नहीं है।
पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, एक ग्यारह, एक सौ पंद्रह। नीचे का हो जाएगा दो गुणा पाँच, दस की घात तीन। तो क्या होगा, नीचे दस की घात जितनी होती है उतनी संख्या से पहले पॉइंट लगा देते हैं, बस आंसर आ गया ज़ीरो पॉइंट एक सौ पंद्रह, आंसर खत्म। अगला देखते हैं, सातवां शांत था, आठवां शांत, आठवां शांत है, आठवां शांत है, सॉरी मैंने उस टाइम गलत कर दिया होगा धोखे से, आठवां शांत है। कैसे शांत है बताते हैं, उसका दशमलव प्रसार भी ज्ञात करते हैं। आठवां क्या है, छः बटे पंद्रह। आठवां है छः बटे पंद्रह। नीचे का एलसीएम निकालेंगे तो आएगा तीन गुणा पाँच। मैंने वहाँ धोखे से जब नीचे तीन आ रहा है तो मैंने इसे अशांत लिख दिया होगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ ये शांत है। कहेंगे कैसे नीचे तो तीन आ गया, आपने बताया था शांत होता है तो तीन नहीं आएगा, कुछ सिर्फ़ दो और पाँच आएगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ ये तीन नहीं है, हट जाएगा अभी, कैसे हटेगा ये बता रहा हूँ। तीन गुणा पाँच आया, ऊपर है छः, तीन को हटाएँगे कैसे, देखो तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, बराबर क्या हो गया दो बट्टे पाँच। अब बताओ शांत है अशांत है? कहेंगे वाह क्या खेला है। तो ये नीचे पाँच आया है तो ये एक शांत संख्या है। अब ये मैंने उस टाइम गलती हो गई थी इसीलिए मैंने यहाँ करा दिया है। अब इसका हमें दशमलव प्रसार ज्ञात करना है इस क्वेश्चन के अनुसार। तो नीचे क्या करा मैंने, सबसे पहले दस करते हैं। दस करने के लिए पाँच तो है, दो से गुणा कर देते हैं और क्या करेंगे, दो से गुणा नीचे, दो से गुणा ऊपर, तो ऊपर हो जाएगा दो दूनी चार, नीचे होगा दो पंजे दस, दस की घात एक है तो एक संख्या से पहले पॉइंट, जीरो पॉइंट चार, आंसर खत्म। अगला आया नमा पैंतीस बटे पचास, नमा पैंतीस बटे पचास। नीचे का एलसीएम निकालते हैं, मुझे याद नहीं है, मैं रटता नहीं हूँ, मुझे नहीं पता, देखते हैं निकाल के। आया पैंतीस बटे दो की घात एक गुणा पाँच की घात दो, पाँच की घात दो को कम कर नहीं सकते, दो की घात एक को तो बढ़ा सकते हैं, कैसे गुणा करके, एक की जरूरत है तो दो की घात एक से गुणा ऊपर नीचे कर देंगे, दो से नीचे गुणा, दो से ऊपर गुणा, ऊपर हो जाएगा पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर तो लिखो, पैंतीस दूनी सत्तर, दो पंजे दस, दस की घात दो, नीचे दस की घात जितनी होती है उतनी संख्या से पहले पॉइंट लगा देते हैं, आंसर खत्म, जीरो पॉइंट सत्तर खत्म। अगला, अगला भी अशांत है, तो यह दूसरा भी क्वेश्चन और पूरे चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन समाप्त होता है। बधाई हो, पहला चैप्टर खत्म, बिल्कुल तीन चार पाँच छः वीडियो में खत्म पहला चैप्टर।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और पहले की वीडियो नहीं देखी हो इस चैप्टर की तो ज़रूर देखें, क्योंकि पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है और 1.3 तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर लाइक वो कमेंट में लिखें। और बहुविकल्पीय क्वेश्चन के बीस नंबर बीस क्वेश्चन आते हैं बहुविकल्पीय क्वेश्चन, वो भी मैं एक आध वीडियो में बनाऊंगा आपके लिए। बस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, वरना मज़ा नहीं आएगा। धन्यवाद।